नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका online study video के में दोस्तों इसमें हम हिंदी भाषा का practice set लेकर आए हैं important question इसमें include है so dear लगाए ये practice set और बताएए आपके कितनी question सही गए है सभी टैट के लिए important है and dear videos को like कीजिए, share कीजिए and subscribe कीजिए मेरे YouTube channel को so now friends let's start so dear question है, बच्चों में सीखने से होने वाला प्रभापूर्ण जो परिवर्तन होता है तो बच्चों में सीखने से जो परिवर्तन होता है क्या कहलाता है व्यवार परिवर्तन, मूल परवीतियों में परिवर्तन, व्यक्तिकत प्रेणाव में परिवर्तन या इन में से कोई नहीं तो डियर जब भी सीखते हैं तो हमारा जो बिहेव है वो चेंज होता है उसमें परिवर्तन आते हैं तो आपका व्यवार प्रिभरतन कहलाता है प्रात्मिक स्थर पर प्राइमरी लेवल पर पूचा है रचना शिक्षन के लिए सरवाधिक उप्युक्त वीदी जो है रिक्त सानो की पुर्ती परशनोत्तर चित्र वर्नर या निमंद लेखन तो डेर बताईए इसका आंसर क्या होगा प्राइमरी स्थर पर जो सबसे सही जो वीदी रहती है वो चित्र वर्नर रहती है जैसे यहाँ पिक्चर ही कोई यहाँ पानी पिया है प्यासा कोई है न तो इसके ऐसे जैसे picture बना दी तो उसका वर्नन हम उसको समझा सकते है वर्नन चित्र से वर्नन उसका कर सकते है तो चित्र दिखा के जो वर्नन किया जाता है वो प्राइमरी स्थर पर सबसे उप्युक्तवीदी माने जाती है थर्ड ऑप्शन इस राइट भारतिय बालक को जो बालक है उसको मात्र भाषा जो है अंग्रेजी भाषा जो है हिंदी शित्र की हिंदी भाषा आधी ये सभी सीखनी होती है आंसर जो सही होगा वो होगा फोर्ट ऑप्शन बालोदान पदिती के प्रवर्तक है डॉक्टर मांटेंशरी फ्रोबेल डीवी या महात्मा गांध तो बालोदान पदिती के जो प्रवर्तक जो माने जाते हैं किंडर कार्डन के तो वो है फ्रोबेल आंसर बी ऑप्शन इस राइट आई मीन सेकेंड ऑप्शन इस राइट डॉल्टन वीदी के प्रवर्तक कौन है डॉक्टर मॉन्टेंशरी महात्मा गांधी कॉल्डवेल मि इसका आंसर जो सही होगा वो होगा मिस पार्क हस्ट ऑके भाषश शिक्षण में व्यापक उप्चारात्मक शिक्षण हे तू सरवादिक उप्युक्त जो उपाये हैं इसमें जो पूचा है कि उप्चारात्मक शिक्षण हे तू ओप्शन है विदालों को और अधिक धन व्यवस्था की जाए, 36 का बताना है डियर आपको. तो इसके लिए जो होता है भाषा शिक्षन में व्यापक उप्चारात्मक शिक्षन हें तू सरवादी उप्यूक्त जो उपए हैं, वो है कि कक्शा शिक्षन नीमित रूप से होने की व्यवस्था की जाए, 36 का जो आंसर सह वो होगा fourth option, okay. Next question है, त्री भाशा सुत्र की रचना हुई, उनिसो स्तावन, उनिसो पैंसट, उनिसो बावन, उनिसो चपन, तो त्री भाशा सुत्र की जो रचना हुई है, वो हुई है 1954 में, D option is right, okay. नेक्स्ट है कक्षा में किसी वस्तु का वास्त्विक सवरूप चित्र द्वारा स्पस्ट किया जाना संभब ना होने की सिति में प्रयोग करना उचित होगा तो dear अगर आपको वास्तिक सवरूप उसका दिखाना है चित्र द्वारा सपस्ट ना किया जाने पर संभव ना हो तो उसकी स्थिति में प्रयोग करना उचित होगा रेखा चित्र, कार्टून, चित्र विस्तारक या प्रतिरूप मॉडल 38 का आंसर जो सही होगा वो होता है dear 38 क D option is right प्रतिरूप या मॉडल क्योंकि अगर आप वास्तिक सवरूप उसका नहीं दिखा सकते हैं या उसकी स्थिति में नहीं हो सकती है आने की तो उसके लिए उसका जो best रहता है वो है प्रतिरूप मॉडल किसके अनुसार मुल्यांकन वह प्रक्रिया है जिसके दवारा अध्यापक वर चात्र इस बात का निर्णा करते हैं कि शिक्षन के लक्षों को प्राप्त किया जा रहा है या नहीं तो किसका एक अतन है कॉन बेक के, ब्लूम के, एडम्स के या इनमें से कोई नहीं 39 का जो आसर सही होगा, फर्स्ट ऑप्षन सही होगा कौन बेक की, ओके, हिंदी भाषा के मौकिक व्यावार में शब्दों का शुद उचारण निर्भर करता है, ऑप्षन है बोलने के बल पर, बोलने के सूर पर, बोलने के अनुतार पर, या इन सभी पर, 40 का जो आसर सही हो और बोलने के जो अनुतार है, इन सभी पर नेभर करता है, so fourth option is right, एक समावेशी कक्षा में भाषा शिक्षन की समस्या है, इंक्लूजिव क्लास में भाषा शिक्षन की समस्या है, उप्युक्त भाषा प्रिवेश का निर्मार न हो पाना, उप्युक्त पाठ्य समागरी का विद्यारतियों की योगताओं में भीनता होना, विद्यारतियों में असमान रुची का होना, 41 का जो आसर सही होगा, वो तैडियर एक समावेशी कक्षा में भाषा शिक्षन की समस्या होती है, वो भाषा प्रिवेश का निर्मार न हो, पाना क्योंकि विशेश आवशक्ता वाले जो बच्चे होते हैं जब तक उनको अपने अकोडिंग इन्वोर्मेंट नहीं मिलता तो वो भाषा नहीं सीख सकता व्याकरण शिक्षण का भेध है अपचारिक व्याकरण पाठ व्यावारिक पाठ प्रासंगिक व्याकरण पाठ या यह सभी 42 का आंसर जो सही होगा वो हम बताते हैं तो D option सही होगा अपचारिक जो व्याकरण जो पाठ होता है विवारिक जो पाठ होता है प्रासंगिक जो व्याकरण पाठ होते हैं तो ये व्याकरण शिक्षन के भेद होते हैं आंसर इसका जो सही होगा 4th option is right अगला है ग्रहात्मक कोशलों में शामिल है सुनना पढ़ना बोलना लिखना बोलना लिखना या पढ़ना लिखना तो जिसे हम ग्रहन करते हैं ग्रहात्मक कोशलों में जो शामिल है 43 का थर्ड ओप्शन सही होगा बोलना और लिखना ठीक है तो आंसर थर्ड ओप्शन इस रा प्राप्त करना विश्य वस्तु का ग्यान प्राप्त करना या रचना कार्या के विभिन रूपो का ग्यान प्राप्त करना 44 का थार्ड ओप्शन सही होगा उच्छारन का ग्यान प्राप्त करना क्योंकि इसका जो होता है जो भाशिक तत्व होता है उसका समुचित ग्यान प्र प्राप्त करना वो ज्यानात्मक उदेश्य नहीं कहलाता है मदल लैंग्विज टीचिंग का त्री भाषा शुत्र में उच प्रात्मिक स्थर पर कि भाषा के शिक्षन को प्रात्मिकता दी जाती है तो बताना है मात्र भाषा, अंग्रेजी, विदेशी या संस्कृत 45 का आंसर सही होगा वो मात्र भाषा को की जाती है फर्स ओप्शन इस राइट अब डियर यह हमारा पध्यांश है तो आप इसको ध्यान पूर्वक पढ़िए और आप इसको पोस्ट करके पढ़ सकते हैं हम डारेक्ट इसके कोश्चन करते हैं कभी दुनिया में ओरों का नहीं हम छीन कर खाए पंक्ती का आश्या है तो आप ओप्शन देख लिजे डियर इसका आंसर जो होगा 46 का हमने अगर पद्याश पढ़ा होगा चैसी तो आपको पता चल जाएगा इसमें बताया कि हम अपने कमाई धन पर संतोश करें ठीक है हम सैटिस्फाई हो अपने द्वारा जो कमाई गया जो धन है गौरव शवद का प्रयावाची है तो गौरव शवद का जो प्रयावाची है वो समान कहलाता है रास्टर जंडा परतीक नहीं है तो किसका नहीं है पूछा है 48 का अंकार का जंडे को प्रेर्णा का बल किसलिए कहा गया है तो क्यों कहा गया है तो आप option देख लिजे तो वो है 49 का थर्ड option सही होगा रास्टर हित के भाव जगाने के लिए हरा है देश का अंचल प्वंक्ती में हरा शबद वाचक है तो ये किसका है तो ये हर्याली का है तो खेतो की हर्याली का अगला है सबल में उपसर्ग है तो सबल में उपसर्ग जो है उपसर्ग शबद से पहले लगता है तो बताना है पहले जो लग रहा है 51 का वो होगा second option प्रत्य शबद के बाद लगता है अब डियर ये प्रद्यांच है तो आप इसको pause करके पढ़ लेना तो चलते हैं question की ओर ये है उप्रोक्त गद्यांच के लिए कौन सा शीषक सबसे अधिक उप्युक्त है प्रिवर्तन के कारन हमारे आसपास होने वाले प्रिवर्तन वस्त्व की आकरती में प्रत्यावर्तन विभिन प्रकार के प्रत्यावर्तन 52 का D option सही होगा गद्यांच में बताया गया है कि किस प्रकार मुनुषक के आसपास के जो वातावर्ण है मोसम वस्त्व के जो सवरूप है उसमे निरंतर प्रिवर्तन होते है तो इसी लिए इसका answer D option सही होगा विदालय शवद में प्रियुक्त संदी है तो बताना है कौन सी इसमें संदी है विद्या प्लस आल्लय तो इसमें बना विदालय और इसमें जो संदी है इसका answer आप comments में करोगे इसका जो answer है वो आप comments में करोगे विदालय शवद में कौन सी संदी है अगला है दिन रात में प्रियुक्त जो समास है अव्यवी भाव करमधारिये द्वन्द यद्वीगु 54 का वो है जैसे दिन रात तो इसमें द्वन्द आया तो इसमें हुआ द्वन्द समास क्योंकि इसमें जो दोनों पद होते हैं ठीक है प्रदार होते है और विग्रहा करने पर और भी लगता है या लगता है एवाम लगता है तो ये इस्मेवndवनसमास आते हैं दूद का प्रिवाजी शबत है दूद का जो प्रिवाजी शबत होता है वो हम बताते हैं 55 का D option सही होगा वो होगा शीर अचानक घटित होने वाला तो क्या कहलाता है आपका अचाना घटित होने वाला तो वो होता है आक्समीक ओके तुम अपने आसपास अनेक परिवर्तन देखते हो इस वाक्या में अपने आसपास से तातप्रय है तो वो क्या हो सकता है तो वो सभी स्थान हो सकता है आप घर, खेल का मैदान, केवल विदाले तो इसका आंसर जो सही होगा 57 का फॉर्थ ओप्शन सही होगा वो कुछ भी हो सकता है किस इस गद्यांश में जीन प्रिवर्तनों का उले किया गया है उनमें ऐसे कारकों को समलित नहीं किया गया है जैसे कौन से कारे इसमें समलित नहीं किया गया है तो आप गद्यांश पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा वो है कीमत और मुल्य प्रिवर्तन संभव नहीं है तो किसमें संभव नहीं है डियर प्रिवर्तन संभव नहीं है जब तक कोई कारण नहीं हो ओके 59 का 3rd option सही होगा जब कोई जब तक कोई कारण नहीं हो अगला है हमारे आसपास होने वाले प्रिवर्तनों में से नीचे किन का उलेक नहीं किया गया तो किसका उलेक नहीं किया गया है 60 का second option सही होगा वो होगा नदी का मार्ग क्योंकि इसमें बताया है कि जंग लगना जो होता है पानी का भाब बनना भोजन पगाना ये तो प्रिवर्तन का उलेक है जबकि नदी का मार्ग बनना ये प्रिवर्तन को लेख नहीं किया गया है इसी लिए second option है सो डियर यही थे आज के question जो practice set में थे हिंदी के अगर वीडियो अच्छी लगी है सो प्लीज जादा से जादा like कीजिए share कीजिए and subscribe कीजिए YouTube चैनल को Till then, bye bye, rabraka, jay bolnaad